हेलो एवरीवन, Accountancy Pathshala में आप सभी का स्वागत है। आइए आज स्टार्ट करते हैं class 11, जो चैप्टर फर्स्ट चल रहा है आपका Introduction to Accounting, और एपिसोड नंबर 3 है और आज का टॉपिक है Accounting प्रोसेस। तो आइए समझते हैं Accounting प्रोसेस होता क्या है। अब यहाँ पर मैं बता दूं तीसरा एपिसोड चल रहा है और ये Accounting से रिलेटेड ही है। पहला प्रोसेस था आपका meaning of accounting, दूसरा था features of accounting और तीसरा Accounting प्रोसेस। तो ये जो Accounting प्रोसेस पढ़ने जा रहे हैं ये based on features, based on features of accounting है, मतलब Accounting के बेस्ड पे ही Accounting फीचर हो, प्रोसेस होता है। तो आइए समझते हैं फटाफट से जो इसके क्या-क्या पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है फर्स्ट आपका identification of financial transaction and events. अब आप ये देख रहे होंगे इसमें फीचर्स में भी यही था और प्रोसेस में भी यही है, तो बिल्कुल सही बात है। और ये दो, ये तीनों चीजें कॉमन हैं, ठीक है। तो आपको यदि आपके मन में ये बात होगी कि सर ये तो सब कुछ कॉमन है, मतलब ये यदि मैंने डेफिनेशन याद कर लिया तो फीचर्स भी याद हो गया और इसके प्रोसेस भी याद हो गए, तो एब्सोल्युटली यदि आपने अच्छे से मीनिंग भी उसका याद, मीनिंग याद कर लिया तो इसका मतलब है आपने फीचर्स और प्रोसेस भी यहाँ पर Accounting के लर्न कर लिए हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट पर आते हैं, measurement of transaction in terms of money. जो भी आप मेजरमेंट करते हैं ट्रांजेक्शन की वो किसमें होनी चाहिए, इन टर्म्स ऑफ मनी, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। तो ये भी क्लियर हो गया पॉइंट। आते पॉइंट नंबर थर्ड पे, recording of the financial transaction in a journal और सब्सिडरी बुक्स। अब आपने देखा recording of a financial transaction, जो भी आपने फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन किया है उसको रिकॉर्ड करोगे कहां, जर्नल में और सब्सिडरी बुक्स में, ठीक है। पॉइंट नंबर फोर पे आते हैं, क्लासिफाइंग देम थ्रू लेजर। जब आप क्लासिफाइंग करेंगे तो किसके थ्रू करेंगे, लेजर के थ्रू। मतलब हर अकाउंट का जो आप यहाँ पे क्लासिफाई करने वाले हो वो क्या बनाओगे, उसमें लेजर बनाओगे, ठीक है। अब आते हैं पॉइंट नंबर फाइव पे। पॉइंट नंबर फाइव है आपका summarising the transaction by preparing trial balance, trading account and profit and loss account. और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को दूसरा जो होता है उसका नाम होता है statement of profit and loss account भी कह सकते हैं, एंड बैलेंस शीट। तो आपने क्या देखा, जब समराइजिंग करना होगा हमें ट्रांजेक्शन्स को तो हमें तीन चीजें यहाँ पे बनानी होगी। एक पहला ट्रायल बैलेंस बनाएंगे, फिर दूसरा ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, और लास्ट में बैलेंस शीट, ठीक है पॉइंट। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट फिफ्थ पे। फिफ्थ पॉइंट है आपका analysing and interpreting the financial data. मतलब फाइनेंशियल डेटा मतलब आपके पूरे फर्म में जो आपके ट्रांजेक्शन से रिलेटेड जो भी आपकी रिपोर्ट होगी, एनुअल रिपोर्ट होगी, पीरियोडिक रिपोर्ट होगी, उसके अकॉर्डिंग आप इंटरप्रेट करेंगे और उसे एनालाइज करेंगे, ठीक है। लास्ट पॉइंट है आपका communicating the financial data to the interested parties. मतलब जो आपके पास फाइनेंशियल डेटा अवेलेबल है और जो आपसे इंटरेस्टेड पार्टीज है, आप उनसे कम्युनिकेट कर सकते हैं अपने बिजनेस के बारे में। क्लियर है पॉइंट? तो आई होप आपको Accounting प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं यही कहूंगा ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।
तब तक के लिए आप इस चैनल पे बने रहिए Accountancy Pathshala चैनल पे। आपके लिए Accountancy Pathshala चैनल लगातार नई नई वीडियो लेके आता रहेगा। Thank you.